Hello Friends, हम पढ़ेंगे Past Tense, ठीक है, Past Tense यानि भूत काल, जो कारियर भूत काल में हो चुका है, खतम हो चुका था, मतलब जो पहले हुआ था, उसको हम भूत काल केते हैं और इंग्लिश में Past Tense केते हैं अब Past Tense जो है, वो इंग्लिश में हम Past Tense के चार तरकी के Sentence बना सकते हैं, एक है Past Indefinite, एक है Past Continuous, Past Perfect और Past Perfect Continuous, ठीक है, जब Past Indefinite Tense हम लेते हैं, ठीक है, तो हम इस तरह से कर्पना करते हैं, कि किसी ने कोई काम किया, भूत काल में किया, मतलब वो पहले हो चुका, जैसे सीत ने काना काया, तो इसमें हम यह प्रेटन कर रहे हैं, कि सीता गाना का चुकी है, मतलब पहले हो गया ये काम, कब हुआ हमें नहीं पता, लेकिन गाना काया था उसने, ठीक है, तो इसमें हमने Sentence बनाया, सीता शैंग ए स्वाघोлемर लानग, ठीक है, क्या बनाया, सीता, सैंग a song ठीक है? और इसको हमने बनाया कैसे? इसके लिए simple past tense या past indefinite tense का rule क्या है? subject plus second form of verb plus object. अब यहाँ पर समझने वाली बात है. subject क्या है? subject वो होता है इंग्लिश में वाक्य में जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं. जैसे यहाँ पर हम सीता के बारे बात कर रहे हैं. तो हमारा subject हुई सीता. तो सबसे पहले हम subject लेंगे. तो subject की जगे आया सीता. ठीक है? उसके बाद second form of verb. verb मतलब कार्य. मतलब क्या कार्य कर हो रहा है? subject द्वारा क्या कार्य किया जा रहा है? तो यहाँ सीता द्वारा गाना गाया जा रहा है. ठीक है? तो गाना गाने को इंग्लिश में क्या केते है? sing. और sing की second form क्या होती है? sang. यह past form होती है. ठीक है? तो हम यहाँ पर क्या लगाएंगे? second form of verb. तो subject हमने लगाया था सीता. second form of verb लगाई हमने यह तो हमने यहाँ तक sentence complete कर दिया. सीता sang. सीता ने गाया था. क्या गाया था? a song. यह जो क्या वाला जो प्रशनला क्या किया था? ठीक है? किसको किया था? तो यह object जन्रेट करता है. ठीक है? जैसे यहाँ पर object के जगे आया a song. ठीक है? तो subject plus second form of verb plus object a song. ठीक है? इसी में more examples एक example और यह है मैंने राम wrote a letter. यहाँ पर subject क्या है? राम. Second form of verb क्या लग जाएगी? राम ने letter लिखा. तो पहले लिखा था. तो हम इसको past tense मिले जाएंगे और past indefinite मिले जाएंगे. लिखने के second form है? रोट. तो राम wrote a letter. राम यानि subject wrote यानि second form of verb. राइट का past form क्या है? रोट. अबजेक्ट यानि a letter. ठीक है? यह है past indefinite. अब हम आते हैं past continuous way. यानि past continuous नाम से समझ मारा होगा past में जो काम चल रहा था. continuous मतलब चल रहा था. continue था. ठीक है? तो इसका उधारन हो जाएगा. सीता गाना गा रही थी. तो इसका sentence बनेगा सीता was singing a song. ओके? इस में rule कैसे लगेगा? subject. subject यानि सीता. प्लस या तो was लगेगा या word लगेगा. ये helping verb होती है. singular के साथ singular subject के साथ was लगेगा. plural subject के साथ word लगेगा. ठीक है? तो सीता हो गया subject. क्योंकि वो singular है इसलिए लगा was first form of verb. काम क्या है? गाना. तो गाने को इंग्लिश में क्या कहते है? sing. sing के साथ हम क्या लगाएंगे? ing. तो sing, ing. sing, ing. sing, ing. प्लस object. अबजेट क्या है? a song. एक गाना गया है. ठीक है? तो वो सीता गाना गा रही थी. तो सीता was singing. क्या गा रही थी? a song. तो यह object हो गया. और इसी का हमने इसका past continuous form लखा. तो राम यादी subject. अगें क्योंकि यह singular है तो was फिर first form of verb प्लस ing. तो first form of verb क्या हो गए? write. w-r-i-t-e. write. जब हम ing लगाएंगे तो e हट जाएगा. और यहाँ पर writing बन जाएगा. a letter. ठीक है? अब आता है past perfect. past perfect मतलब जिस ऐसा कार्य जो पहले हो चुका है. हो चुका था. भूष बूत काल में खदम हो चुका था. ठीक है? तो यानि सीता गाना गा चुकी थी. तो सीता head. अब आपको समझ महा रहा होगा कि head किसको denote कर रहा है? past perfect tense को. हो चुका था. और यह sung. संग क्या है? sing की third form. जो second form होती है, वो होती है sang. जो हमने यहाँ simple past या past indefinite में लगाई थी. यह है sung. यह third form है. sing, sang, sung. तो सीता head sung a song. सीता गाना गार चुकी थी. इसका rule क्या है? subject. सब्जेक की जगे आया सीता. head तो लगेगा ही क्योंकि past perfect है. जो कारे भूत काल में खतब हो चुका था. plus third form of verb. तो इसलिए हमें forms याद होने बहुत जरूरी है. तो यह हो जाएगी third form sung. फिर है a song. यह हो गया object. तो a song हो गया object. फिके? इसी को हमने यह जो नीचे वाला वक्य था उसको भी हम change कर रहे हैं. राम letter लिख चुका था. तो राम यानि subject चुका था. sentence का वाक्य परचा निए. चुका था. चुके थे, चुकी थी. बाके के अन्त में यही लगेगा. तो राम head, head की जगे head, written, third form of the verb. write, wrote, written. Wrote, second form of verb. written, third form of verb. a letter. राम, एक letter लिख चुका था. अब है, past, perfect, continuous. की भूत काल में, हम किसी के लिए बता रहे हैं, कि वो इतने time से ये कार्या कर रही थी. मतलब, वो continuation में चल रहा था कार्या. कि कुछ time से चल रहा था. तो उसके लिए मैं past perfect continuous use करती हूँ. कि कि खतम नहीं हुआ था. चल रहा था. वो तब भी ये काम कर रही थी. तो कुछ-कुछ perfect tense का significance है, कुछ-कुछ continuous का significance है. तो देखिए, सीता 9 बजे से गाना गा रही थी. देखिए, वापिस से यहां रही थी, रही थी कि एक जैसी चीज जरूर है. देखिए, यहां पर tank भी बताया है, कि इतने बजे से गा रही थी. तो हमें थोड़ा सा समय का अंदाजा है. इसके वज़े से हम इसे perfect tense, हमने इसको past perfect continuous, इसकी category ही अलब कर दी. तो सीता, हैड, बीन, सिंगिंग, सॉंग, सिंस, 9 o clock. तो देखिए, यह रूल कहा है इसका subject. सब्जेट के हो गया, सीता, हैड, बीन, जब इस तरह के वाकिय आएंगे न, कि इतने बज़े से यह का रहे हो रहा था, दो गंटे से यह काम हो रहा था, तब आपको पहचान हो जानी चाहिए, कि यह past perfect continuous का वाकिय है, ठीक है, सब्जेट के जगे हो गया, सीता, हैड बीन के जगे हैड पीन, फर्स फार्म आफ वर्ग, प्लस आइएंजी, तो फर्स फार्म आफ वर्ग, प्लस आइएंजी, सिंग, इंग, और अब्जेट, अ सॉंग, लेकिन नौ बजे से भी तो लगाना पड़ेगा, तो सिंग, नाइनो, अगर हमें टाइम दिया हुआ होता है, नौ बजे, आठ बजे, साथ बजे, तो हम सिंग लगा देते हैं, ठीक है, क्योंकि वो हमें एक particular time बता रहा है, एक time बता रहा है, ठीक है, और इसका मैंने यहीं पे sentence चेंज किया है, कि राम एक घंटे से लेटर लिख रहा था, तो subject की जगे राम, head being की जगे, head being, first form of verb plus ing, first form of verb plus ing, plus object, a letter, for an hour, ये since किसले आया था, since इसले आया था, कि हमें particular time बता था, हमें यहां पे था हुम काहली बता रहे हैं, कि एक घंटे से लिख रहा था, कितने बज़े लिख रहा था, कितना वो क्या, वो time हमें नहीं बता, तो इसके लिए क्या लगाता है, for, जब समय की मात्रा बताई जाए, यहां समय की मात्रा बताई है, एक घंटे से तो यहां पर हम क्या लगा देंगे तो इस प्रकार से पास्टेंस के चार तरीके से हम पास्टेंस को यूज़ करते हैं और उनके ये rules हैं आगे जाके हम इनको थुड़े टीक में पढ़ेंगे और work के forms में पढ़ेंगे थैंक यू फ्रेंगे